Jai Hind everyone, welcome back to Awakening Classes. So supervisor unit 5th we are discussing. In today's lecture we are going to discuss about food science and processing. मतलब फूड साइंस और फूड प्रोसेसिंग क्या होता है इसके बारे में हमने डिस्कस करना है। आप भी सोच रहे होंगे ये कौन से टॉपिक्स आ रहे हैं। देखो ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं, इनसे आपकी नॉलेज भी इन्हेंस होती है एग्जाम के साथ साथ। तो बिल्कुल भी जैसे मैं मज़े से इन चैप्टर्स को आपको पढ़ा रहा हूँ, आपको भी मज़े से इनको पढ़ना है, चाहे आपको पसंद आए नहीं आए, क्योंकि आपको एग्जाम क्वालिफाई करना है। तो food science and food processing होता क्या है पहले इसके बारे में थोड़ा बहुत जान लेते हैं, देन उसके बाद हम क्वेश्चंस की हेल्प से इसको कवर करेंगे। देखो फूड साइंस क्या होता है। फूड साइंस मतलब फूड रिलेटेड साइंस, साइंस मतलब स्टडी। तो फूड की हम यहाँ पर स्टडी करें, मतलब क्या पढ़ना है हमने, जो खाना है उस खाने की कंपोजिशन क्या है, खाना कैसे बनता है, उसमें जो प्रिजर्वेटिव्स होते हैं उनको बचाने के लिए, खाना ताकि लंबे समय तक बचा रहे, उसमें जो प्रिजर्वेटिव यूज़ किए जाते हैं उनके बारे में पढ़ना है। कई बार खाने में मिलावट की जाती है उसको पढ़ना है। खाने की केमिस्ट्री को पढ़ना है। खाने की केमिस्ट्री का मतलब ये है कि खाना जो है, जिस जो खाने का स्ट्रक्चर है, मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर है, जो मॉलिक्यूल से बना हुआ है, वो वो उन मॉलिक्यूल्स के बारे में हमें स्टडी करना है। अब इन सब चीज़ों का हम फूड साइंस में क्यों पढ़ रहे हैं? इन सब चीज़ों के लिए इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि हम फूड सिक्योरिटी को इंश्योर करना चाहते हैं। फूड सिक्योरिटी को इंश्योर करना चाहते हैं, फूड के हार्मफुल इफेक्ट्स को रोकना चाहते हैं। अब अगर हमें फूड एडल्टरेशन के बारे में पता होगा, मतलब जो खाने में मिलावट की जाती है तो वो खाने का हार्मफुल इफेक्ट है उसको हम रोक सकेंगे, हम मिलावट वाला खाना कंज्यूम नहीं करेंगे। तो ये सारी चीज़ें फूड साइंसेज में आती हैं। इसकी वजह से जैसे फूड के रिलेटेड जो भी आउटब्रेक होता है डिसीजेज का, उसको भी हम कंट्रोल कर सकते हैं। तो food science is very important subject, ठीक है, ये एक सब्जेक्ट होता है इन पर्टिकुलर। तो फूड साइंसेज में हम क्या क्या पढ़ते हैं, मैंने आपको इन शॉर्ट बता दिया कि फूड की कंपोजिशन क्या है, उसमें प्रिजर्वेटिव्स जो ऐड होते हैं, उसमें जो एडल्टरेशन मिलावटें की जाती है, उसमें केमिस्ट्री क्या है, मतलब मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर में बायोलॉजी समझते हैं कितने क्वान्टिटी में इनटेक करना होता है, ये सारा फूड साइंसेज में आ जाता है, ठीक है। I hope this is clear to you. Exam में कोई नहीं पूछेगा फूड साइंसेज में क्या होता है। फूड प्रोसेसिंग क्या होता है, देखो फूड प्रोसेसिंग में देखो खाने की प्रोसेसिंग की जाना, फूड की प्रोसेसिंग को that is known है फूड प्रोसेसिंग। अब होता क्या है, फॉर एग्जांपल अगर सपोज करो, मैं एक सिंपल सी एग्जांपल से आपको फूड प्रोसेसिंग समझा दूंगा। मैं दो यहाँ पर फ्रूट की बात करता हूँ, एक मैं करता हूँ मैंगो की बात, एक मैं कर देता हूँ आंवला की बात। तो पहले हम आंवला से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। आंवला है, आंवला एक क्या है, फूड की तरह एज अ कंज्यूम किया जा सकता है। अब होता क्या है कि आंवला जो है वो एक टाइम पे खराब हो जाएगा, खराब हो जाएगा ना। अब फॉर एग्जांपल मैं आंवले की अगर प्रोसेसिंग करता हूँ, मैं आंवले की प्रोसेसिंग करता हूँ और आंवले से मैं मैं भी कुछ और बना, जैसे आंवला कैंडी बना लेता हूँ, ठीक है, आंवला कैंडी बना लेता हूँ, उसका मुरब्बा होता है जो मुरब्बा, तो वो बना लेता हूँ। अगर मैं ये चीज़ें बना लेता हूँ तो इनकी लाइफ ज़्यादा है। तो बेसिकली यहाँ पर मैंने क्या किया, फूड की प्रोसेसिंग करी ताकि उसकी लाइफ बढ़ जाए। तो that is known as food processing. तो जब भी हम किसी फूड प्रोडक्ट की प्रोसेसिंग करते हैं, उसकी लाइफ को बढ़ा देते हैं, उसकी शेल्फ लाइफ को बढ़ा देते हैं, ये सारी चीज़ें किस में आ जाती हैं, फूड प्रोसेसिंग में आ जाती हैं। देखो फॉर एग्जांपल क्या है, जैसे मैंगो की बात करें, मैंगो से हमने बना दी स्लाइस, हमने माजा बना दिया, तो ये भी क्या है, ये this is also part of food processing. Food को प्रोसेस किया जा रहा है ताकि उसकी ड्यूरेबिलिटी को बढ़ाया जा सके, ठीक है। बट इसके कुछ लॉसेस भी होते हैं, मतलब इसके फायदे भी हैं बट नुकसान भी है। नुकसान क्या होता है, जब भी हम फूड प्रोसेसिंग करते हैं तो मैक्सिमम टाइम हम आर्टिफिशियल इंग्रेडिएंट्स का यूज़ करते हैं, आर्टिफिशियल चीज़ें उसमें ऐड करते हैं, ताकि फॉर एग्जांपल शुगर बढ़ा दी, उसमें शुगर ऐड करते हैं ताकि वो टेस्टी हो, उसमें फ्लेवर आए, बट वो अनहेल्दी भी होता है। तो इसके कुछ लॉसेज भी हैं, तो वो सारी चीज़ें हमें इस चैप्टर में डील करनी है। I hope आपको ये कंसेप्ट समझ आ गया कि बेसिकली इस टॉपिक में हमने पढ़ना क्या है। पहले तो फूड प्रोसेसिंग की जो भी चीज़ें आएंगी, प्रोसेस कैसे होता है वो देखना है। उसके बाद फूड साइंसेज में फूड फोर्टिफिकेशन है, एडल्टरेशन है, फूड सेफ्टी रिलेटेड जो एक्ट्स हैं, एफ एस एस ए आई है, चाहे वो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है, इन सब चीज़ों को आज के इस लेक्चर में हम कवर करेंगे। तो दो लेक्चर थोड़ा लंबा भी हो सकता है, बट हम इसको इंटरेस्टिंग वे में पढ़ेंगे। Moving towards very first question, the process of adding vitamins to milk is known as. एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें विटामिन को मिल्क में ऐड किया जाता है, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? एक और प्रोसेस इसके साथ एग्जाम में ऐसे भी पूछ सकता है, the process of adding iron to rice, rice में आयरन को ऐड किया जाता है, आयरन डाला जाता है राइस में, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? ये सारे सेम प्रोसेस है, फर्मेंटेशन, फोर्टिफिकेशन, फ्लेवरिंग या none of the above. Very important question, किसी भी तरह से पूछे तो मैं आपको क्लियर कर दूं, इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन बी फोर्टिफिकेशन। देखो फोर्टिफिकेशन होता क्या है, कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का ऐड करना फूड में। क्या करना, आप अपनी मर्जी से कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट, कुछ न्यूट्रिएंट्स ऐड करते हो किसमें, फूड में। क्यों ऐड करते हो? ताकि उसकी क्वालिटी बढ़ जाए, ताकि उसकी क्वालिटी बढ़ जाए और उसको कुछ, उससे कुछ लोगों को हेल्थ बेनिफिट्स हो। That is known as fortification. तो fortification is simple process of deliberately आप अपनी चॉइस से ऐड करते हो कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स टू फूड। अब जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको सिंपल एग्जांपल चावल से बताता हूँ। राइस स्टेपल फूड है इंडिया का, majority of the population rice consume करती है। अब राइस तो सबने कंज्यूम करने, अगर मैं राइस में कुछ ऐसे न्यूट्रिएंट्स डाल दूं जो किसी हार्मफुल इफेक्ट, हार्मफुल डिसीज को रोक सके, तो इसका मतलब ये अच्छी बात है। फॉर एग्जांपल होता क्या, आपको पता है ना, ध्यान से सुनो, सभी टॉपिक्स को रिलेट करो। आपने अभी मैंने आपको पीछे वाले टॉपिक्स में बताया था कि हिंदुस्तान में एक प्रॉब्लम है, जो वुमेन है, women as well as child, different countries में, बट इंडिया में भी प्रॉब्लम है। वुमेन्स और चाइल्ड में जो है वहाँ पर आयरन की कमी देखी गई है, ठीक है। वुमेन में डिफरेंट रीजन मैंने आपको बताए थे, मे बी पीरियड लॉस उसकी वजह से भी हो सकता है, प्रेगनेंसी के दौरान तो आयरन लॉस होता रहता है, ठीक है। और चाइल्ड में भी, गर्ल्स चाइल्ड में भी ये चीज़ें देखी गई हैं। अब इस प्रॉब्लम को अगर एड्रेस करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने एक प्रोसेस लाया, that is known as rice fortification. क्या प्रोसेस था? Rice fortification. इसमें क्या किया जा रहा है, इसमें जो चावल है, चावल तो हर कोई खाएगा, वुमेन भी खाएगी, बच्चे भी खाएंगे। चावल में कुछ चीज़ें ऐड की गई, कौन सी चीज़ें ऐड की गई, जैसे आयरन ऐड किया गया, इससे एनीमिया की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। इसी में vitamin B twelve, vitamin B twelve की भी कमी हो जाती है, वो भी ऐड किया गया, फोलिक एसिड भी ऐड किया गया, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, this process is known as fortification. इससे क्या हुआ, आयरन की कमी भी पूरी होगी, विटामिन बी ट्वेल्व और फोलिक एसिड की भी कमी पूरी होगी। तो उन उसी चावल, जो चावल ऐसे भी हमने खाने थे, फोर्टिफिकेशन की हेल्प से हमें और भी बहुत फायदे मिले। सेम क्वेश्चन यहाँ पर है कि अगर हमें विटामिन ऐड करें मिल्क में, देखो milk is very important for our body, हम लोग कंज्यूम करते हैं, मिल्क में प्रोटीन होता है, कैल्शियम होता है, फैट होता है, बट इसके साथ साथ अगर मिल्क में मैं विटामिन भी डाल देता हूँ तो वो मेरी बॉडी के लिए और हेल्पफुल रहेगा। इस सारे प्रोसेस को बोलते हैं फूड फोर्टिफिकेशन। I hope इस प्रोसेस में कोई प्रॉब्लम आपको नहीं रही होगी। पूरा हम इन्वायरमेंट, बायोलॉजी और फूड साइंसेज का फील लेंगे यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। F double S A I, F double S A I एक ऑटोनॉमस बॉडी है, ठीक है। ऑटोनॉमस बॉडी होती है जो खुद पे ही फंक्शनिंग होती है, अपना फंक्शन खुद करती है, कंट्रोल पे नहीं होती, which establish under ministry of health and family welfare. देखो तीन क्वेश्चन तो यहाँ पर हो गए। एफ एस एस I कौन सी बॉडी है? ये ऑटोनॉमस बॉडी है। पहले आपने याद रखना है, मिनिस्ट्रीज की याद रखनी है, ministry of health and family welfare. तो हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर के बारे में हम काफी चीजें पढ़ चुके हैं। What does it stand for, तो तीसरा क्वेश्चन आ गया, एफ एस एस I की फुल फॉर्म क्या है हमें बतानी है। Food safety and standard authority of India, food standards and supplementary authority of India, food supplements and safety authority of India. तो F double S A I की फुल फॉर्म है food safety and standard authority of India. आपने देखा होगा डिफरेंट जो आप प्रोडक्ट कंज्यूम करते हैं उसके ऊपर एफ एस एस ए आई का टैग भी लगा होता है, ठीक है, उसके द्वारा ये चेक की गई। तो basically food safety and standard authority of India जो है इसका मेन काम क्या है? पब्लिक हेल्थ को प्रमोट करना। क्या मेन काम है? पब्लिक हेल्थ को प्रमोट करना। कैसे पब्लिक हेल्थ को ये प्रमोट करेगी? पब्लिक हेल्थ को इस तरह से प्रमोट करेगी, ये रेगुलेट करेगी फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को, सुपरवाइज करेगी फूड सेफ्टी को कि खाने में प्रॉपर सेफ्टी मेजर्स लिए गए नहीं, खाना क्लियर है नहीं है, अच्छा है नहीं है, सारी चीज़ें F S S A I certify करती है। तो food safety and standard authority of India के बारे में आपने याद रखना है। ये किसी एक्ट के थ्रू बनी है, ठीक है, कौन से एक्ट के थ्रू बनी है आपको ये भी पूछा जा सकता है एग्जाम में। तो ये बनी है फूड सेफ्टी, ध्यान से याद रखो, food safety and standard act. कौन सा एक्ट है? Food safety and standard act. ये एक एक्ट आया था, कब आया था? 2006 में। इस एक्ट के थ्रू ये बनाई गई है। कब बनाई गई है? Food safety and standard act जो है उसके तहत ये बनाई गई है। और कब बनी है, ये कब आई थी ये food safety and standard authority of India कब बनी? डेट भी देख लो, 5 सितंबर 2008। एक्ट कौन सा है? 2006 का, बट फोर्स में कब आई, ये बनी कब है? ये जो food safety and standard authority of India है ये बनी है 5 सितंबर 2008 में। ये पॉइंट आपने याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ये याद रखना है एफएसएसआई कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर है, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है, ministry of health and family welfare के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में थर्ड पे मूव करते हैं। थर्ड क्वेश्चन क्या आता है? प्रिजर्वेटिव टेक्निक्स, प्रिजर्व करने के लिए ना, प्रिजर्वेटिव टेक्निक्स वो टेक्निक्स होते हैं जिसमें हम खाने को प्रिजर्व करते हैं फॉर लॉन्ग टर्म के लिए। यूजिंग रेडिएशन, जिसमें रेडिएशन का यूज किया जाता है फॉर प्रिजर्वेशन, उसको क्या बोलते हैं? Cold sterilization, hot sterilization, dry sterilization या फर्मेंटेशन। तो क्या बोला जाता है जिसमें हम प्रिजर्व रेडिएशन का यूज करते हैं जिस प्रिजर्वेटिव टेक्निक्स में, इसको बोला जाता है कोल्ड स्टेरिलाइजेशन। तो प्रिजर्वेटिव जिस टेक्निक जिसमें रेडिएशन का यूज किया जाता है उसको क्या बोलते हैं? Cold sterilization. इसको इरेडिएशन भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? इरेडिएशन। ये याद रखना, एग्जाम में पूछा जा सकता है। Cold sterilization is also known as irradiation. इसका पता है क्या फायदा है? इसमें जो है फॉर एग्जांपल फ्लेवर या कलर या न्यूट्रन या टेस्ट, उसमें कोई ज्यादा मॉडिफिकेशन नहीं होते, उसमें मिनिमम मॉडिफिकेशन होती है। इसमें हम क्या करते हैं बेसिकली आयोनाइजिंग रेडिएशंस का यूज़ करते हैं। यहाँ पर हम क्या करते हैं, रेडिएशंस का यूज़ करते हैं। बेसिकली कोई भी रेडिएशन है हम उसका यूज़ करेंगे, इसकी वजह से क्या होगा, इससे बैक्टीरिया जो है वो मर जाते हैं, मोल्ड्स खत्म हो जाते हैं, और भी कोई पेस्ट है वो खाने में खत्म हो जाता है। तो यही बैक्टीरिया, पेस्ट, मोल्ड यही तो खाने को ख़राब करते हैं। तो इस वे में खाना प्रिजर्व हो जाता है लंबे समय तक। इसके साथ साथ ये जो बॉन्ड होते हैं, केमिकल बॉन्ड होते हैं, मॉलिक्यूलर वे में क्या करते हैं, ये बॉन्ड को तोड़ देते हैं। उन बॉन्ड को तोड़ने की वजह से क्या होता है, बॉन्ड को तोड़ने की वजह से क्या होता है, जो बैक्टीरिया मल्टीप्लाई हो रहे थे ना, उनके बॉन्ड टूट जाएंगे तो वो मल्टीप्लाई नहीं हो सकते, मतलब वो अपनी ग्रोथ नहीं कर पाते। ग्रोथ नहीं कर पाते तो वो खाना जो है हमारा जल्दी खराब नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल यार सिंपल आपने ब्रेड बाहर रखी तो ब्रेड में आपको पता है मोल्ड एक्ट करेगा तो वो खराब हो जाएगी। बट अगर सपोज करो आप ब्रेड को किसी रेडिएशन में बोलता हूँ, एक ऐसी रेडिएशन फेंको जो उसके ऊपर सारे बैक्टीरियाज और सारे जो मोल्ड्स हैं उनको खत्म कर देगी, तो ब्रेड खराब नहीं होगा, ठीक है। तो आपने बड़े बड़े जो देखा होगा, अगर सपोज करो आप कहीं मॉल वगैरह में जाते हो जहाँ पे फूड होता है, फूड स्टोर होता है, वहाँ पर आपने देखा होगा एक स्टोर में रेडिएशंस की फॉर्म में वहाँ पर खाने को प्रोटेक्ट किया जाता है। कई जगह पे हम कोल्ड रिजर्वायर भी यूज़ करते हैं, वो भी बताऊंगा। कई जगह खाने को बॉयल भी किया जाता है, डिफरेंट टेक्निक से खाने को प्रिजर्व करने को, सारे मैं आज के लेक्चर में आपको कवर करवा दूंगा। I hope आपको ये जो है कोल्ड स्टेरिलाइजेशन और इरेडिएशन वाला कंसेप्ट समझ आ गया होगा। इसमें क्या होता है, जस्ट हम रेडिएशन का यूज़ करते हैं, मॉलिक्यूलर बॉन्ड टूट जाते हैं और जिसकी वजह से क्या होता है कि बैक्टीरिया वगैरह जो है वो ग्रो नहीं कर पाते और खाना लंबे समय तक प्रोटेक्ट रहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन सिंपल है ये, कुछ ना आप अपनी कॉमन सेंस से भी क्वेश्चन कर लोगे। Which method of food preservation involves the removal of water to prevent bacteria growth? भाई ये तो सिंपल क्वेश्चन है। कौन सा फूड प्रिजर्वेशन का मेथड है जिसमें आप पानी को रिमूव कर देते हो? क्या रिमूव कर देते हो? पानी को रिमूव कर देते हो। और पानी को रिमूव करने से क्या होता है, बैक्टीरिया की ग्रोथ रुक जाती है, क्योंकि मॉइस्चर होगा तो मॉइस्चर होगा, इसकी वजह से खराब होती है ना। अगर सपोज करो कोई फूड का प्रोडक्ट है और उसमें थोड़ा सा पानी लग गया है, उसमें मॉइस्चर आ गया तो वो जल्दी खराब हो जाता है। तो हम मॉइस्चर को ही रिमूव कर देंगे तो वो प्रिजर्व हो जाएगा। इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? डिहाइड्रेशन, कैनिंग, फर्मेंटेशन या फ्रीजिंग। सिंपल है यार, इसका आंसर है ऑप्शन है डिहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन, डी मतलब होता है रिमूव करना, हाइड्रेशन मतलब मॉइस्चर, मॉइस्चर को रिमूव करने वाले प्रोसेस को बोलते हैं डिहाइड्रेशन। ये सारे प्रोसेस ही कौन से फूड प्रिजर्वेशन के। कैनिंग मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी समझाया था। कैनिंग में हम एयर टाइट कंटेनर रखते हैं, ठीक है। एयर टाइट कंटेनर में क्या करते हैं, और बेसिकली यहाँ पर दो चीजें, एक तो एयर टाइट कंटेनर, दूसरा हाई टेम्परेचर। हाई टेम्परेचर होने की वजह से भी बैक्टीरिया वगैरह ग्रो नहीं कर पाते हैं, ठीक है, और इसकी वजह से भी खाना बचा रहता है। जैसे मीट, फिश वगैरह इन चीज़ों को प्रोटेक्ट करने के लिए हम कैनिंग का यूज़ करते हैं। फर्मेंटेशन, फर्मेंटेशन प्रोसेस तो मैंने आपको बताया हुआ पहले भी। फर्मेंटेशन क्या होता है, एक प्रोसेस है जिसमें हम क्या करते हैं, बेसिकली अल्कोहल बनता है फर्मेंटेशन प्रोसेस से। एनएरोबिक रिस्पायरेशन होती है ग्लूकोज की, ठीक है, एनएरोबिक रिस्पायरेशन ग्लूकोज की, इसका प्रिजर्वेटिव से कोई लेना देना नहीं है, तो इसको कट कर दो। तो इसमें क्या है, freezing. Freezing is very important process. Freezing आपको पता ही है, किसी चीज़ को ठंडे स्पेस में रखना मतलब लो टेम्परेचर। देखो दो प्रोसेस मैं यहाँ पर समझा देता हूँ।
इस मेथड को बोलते हैं हॉट एंड कोल्ड मेथड। ये भी प्रिजर्वेशन का मेथड है। कौन सा है? Hot and cold method. Cold method में क्या आ जाता है? लो टेम्परेचर में रख दो किसी भी चीज़ को। अगर आप लो टेम्परेचर में रखते हो, खाने को फ्रिज में इसलिए रखते हो ना वो खराब ना हो, तो एक प्रोसेस। हॉट मेथड में कुछ चीज़ें होती है जो खराब होने वाली तो हम उसको बॉईल कर देते हैं। बॉईल करने से वो चीज़ जल्दी खराब नहीं होती। फॉर एग्जाम्पल दूध की बात करते हैं, दूध अगर टाइमली बॉईल नहीं करो तो वो खराब हो जाए, बट बॉईल करो तो उसकी लाइफ बढ़ जाती है। तो बेसिकली बॉइलिंग की हेल्प से भी हम क्या करते हैं, खाने को जो है प्रिजर्व करके रख सकते हैं, और इन इन प्रोसेस को बोलते हैं हॉट एंड कोल्ड मेथड। ठीक है सर, ये तो समझ आ गया। क्या और कुछ मेथड है प्रिजर्वेटिव के? तो बिल्कुल मेथड है। फॉर एग्जाम्पल स्मोकिंग भी एक मेथड होता है, इस पे मैंने एक क्वेश्चन भी डाला हुआ है, आगे अच्छे से समझा दूंगा। स्मोकिंग मेथड से भी हम जो है वो प्रोटेक्ट कर सकते हैं, खाने को प्रिजर्व कर सकते हैं। डिहाइड्रेशन इससे भी रोकती है। रेस्टोरेंट वगैरह में देखा होगा ना, वो कुछ एक ऐसा होता है कंटेंट जिसमें धुआं काइंड ऑफ निकल रहा होता है, वो भी हमारे पास एज अ इसमें हम प्रिजर्वेटिव के तौर में यूज़ करते हैं। यहाँ पर हम शुगर वगैरह और भी चीज़ों का यूज़ करते हैं। मैं अभी आपको एक क्वेश्चन इसमें डाला हुआ मैं बता दूंगा, ठीक है। उसके बाद इंपॉर्टेंट चीज़ है जैसे सॉल्ट, सॉल्ट को भी यूज़ करते हैं, सॉल्ट शुगर को भी यूज़ करते हैं एज प्रिजर्वेटिव। सॉल्ट को कैसे यूज़ करते हैं? देखो आपको पता है जब पिकल्स पिकल्स में पिकल्स अचार में सॉल्ट डाला जाता है क्योंकि उसकी वजह से क्या होता है वो अचार जल्दी खराब नहीं होता। ये भी एक हमारा एक प्रिजर्वेटिव की तरह यूज होता है। शुगर भी प्रिजर्वेटिव की तरह यूज होता है। शुगर क्यों यूज होता है प्रिजर्वेटिव की तरह लंबे समय तक? जैसे जैम्स वगैरह में शुगर पड़ती है तो क्यों यूज होता है शुगर प्रिजर्वेटिव में? इसका रीजन ये है कि शुगर जो है ना वो अच्छा मॉइस्चर एब्जॉर्बेंट है। It is a good moisture absorbent, अच्छे से मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेता है और मॉइस्चर नहीं होगा तो खराब होने की प्रोबेबिलिटी कम हो जाती है। तो एक अच्छा मॉइस्चर एब्जॉर्बेंट होने की वजह से शुगर को भी हम यूज करते हैं प्रिजर्वेटिव, ठीक है। I hope this is clear to you. देखो इतना मुझे पता है जब आप लेक्चर सुन रहे होते हो तो आपको लेक्चर ठीक लग रहा होगा, तब आप लेट के आराम से फोन सामने रख के लेक्चर देख रहे होंगे, बट ये जो मैं वर्ड्स बोल रहा हूँ ना, एक एक वर्ड की वैल्यू है। एग्जाम में कहीं से भी क्वेश्चन घुमा के आ जाएगा, जरूरी नहीं है जैसे मैंने क्वेश्चन फ्रेम किया वैसे ही आएगा क्वेश्चन, कोई भी टिल्टेड होगा, बट जो मैं वर्ड्स बोल रहा हूँ वो वर्ड्स कहीं ना कहीं पेन डाउन किसी भी फॉर्म में लिखते चलो, that will be beneficial to you. ये चीज़ आप याद रखना। ऐसे लेट के लेक्चर मजे से मत देखो, देखना भी है तो एक बार लेट के देखो, बट एक बार नोटबुक सामने रखे इन शॉर्ट लिख के जरूर आपको करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Question five, which method of food preservation involve the use of high level of salt, sugar and nutrients. कौन सा मेथड है? फूड प्रिजर्वेशन का मेथड है, ठीक है। इसमें हाई लेवल ऑफ सॉल्ट का हम यूज करते हैं, शुगर भी और न्यूट्रिएंट्स का यूज करते हैं। इस मेथड ऑफ फूड प्रिजर्वेशन को क्या बोलते हैं? स्मोकिंग, फ्रीजिंग, कैनिंग या डिहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन बता दिया, कैनिंग बता दिया, फ्रीजिंग बता दिया, ये स्मोकिंग है। स्मोकिंग मेथड में हम high level of salt, sugar and nutrients का यूज करते हैं एज अ फूड प्रिजर्वेटिव, ठीक है। I hope this is clear to you. इसी के बारे में बोल था, मैं आपको बाद में बताऊंगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में मूव करते हैं। Dash is defined as the process whereby nutrients are added to food. खाना में न्यूट्रिएंट्स को ऐड किया जाता है, रिलेटिवली स्मॉल क्वांटिटीज में ऐड किया जाता है to maintain and improve the quality of diet. Diet की क्वालिटी जो है उसको इंप्रूव करने के लिए ऑफ अ कम्युनिटी ग्रुप और पॉपुलेशन। क्या है ये अभी तो बताया, चैप्टर स्टार्ट ही, लेक्चर स्टार्ट ही इसी से करा था। फूड प्रिजर्वेशन का मतलब होता है खाने को लंबे समय तक बचा देना। फूड एडल्टरेशन का मतलब पता है क्या होता है? खाने में मिलावट करना प्रॉफिट कमाने के लिए। ये होता है बेसिकली फूड फोर्टिफिकेशन। क्या कह रहा है, एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें न्यूट्रिएंट्स को ऐड किया जा रहा है खाने में स्मॉल क्वांटिटीज में, किस लिए? To maintain and improve the quality of diet. ठीक है, इंप्रूव करने के लिए quality of diet. For example अगर मैं खाना खा रहा हूँ, मैंने चावल वैसे भी खाने हैं, अगर मेरे को चावल में और एक्स्ट्रा चीज़ें मिल जाती हैं, चावल मेरे को कार्ब्स मिल रहे थे पहले, अब कार्ब्स के साथ साथ अगर मुझे उसमें आयरन भी मिल रहा है, फोलिक एसिड भी मिल रहा है, विटामिन बी ट्वेल्व भी मिल रहा है, तो भाई मैं क्यों नहीं कंज्यूम करूंगा? तो that is known as food fortification. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन पे। Which of the following is the food preservative? इनमें से कौन सा फूड प्रिजर्वेटिव है हमें बताना है। ठीक है, फूड प्रिजर्वेटिव के तौर पे यूज किया जाता है साल्ट, विनेगर, सोडियम नाइट्रेट या ऑल ऑफ the above. देखो सॉल्ट तो आपको बताया, विनेगर को भी यूज किया जाता है फूड प्रिजर्वेटिव, और सोडियम नाइट्रेट, ये दो तो आपको पता ही होंगे, बट ये सोडियम नाइट्रेट कई बार भूल जाता है। Option D is the correct answer. ये तीनों ही फूड को प्रिजर्व करने के लिए यूज किए जाते हैं। ठीक है, फूड प्रिजर्वेटिव के तौर पे यूज किया जाता है, चाहे वो साल्ट होगा, चाहे वो विनेगर हो गया या सोडियम नाइट्रेट हो गया। Moving towards question number eight, why are adulterants added? Adulterants क्यों ऐड किए जाते हैं? एडल्टरेंट्स, इस प्रोसेस को बोलते हैं बेसिकली एडल्टरेशन। एडल्टरेशन तो एडल्टरेंट क्यों ऐड किए जाते हैं? एडल्टरेशन प्रोसेस में पता है क्या होता है? प्रोसेस समझा लेता हूँ। एडल्टरेशन में क्या होता है, ऐड भी कर सकते हैं और सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं ना। ज़्यादातर ऐड के लिए यूज़ किया जाता है। मतलब हम क्या करते हैं, कुछ चीज़ों को ऐड करते हैं किसमें, खाने में, ताकि उसका नेचुरल इफेक्ट जो है वो चेंज हो जाए, नेचुरल क्वालिटी को चेंज करने के लिए। ठीक है, हम ऐड या सब्ट्रैक्ट करते हैं खाने में कुछ, सपोज करो कुछ ऐसी चीज़ ऐड कर दी जिसकी वजह से उसकी नेचुरल क्वालिटी में फ़र्क पड़ गया, तो हम ऐसा क्यों करते हैं, क्यों ऐड करते हैं, क्यों एडल्ट्रेंट डालते हैं? Reason to earn profit, profit कमाने के लिए, क्वांटिटी बढ़ाने के लिए भाई, क्वांटिटी बढ़ाने के लिए, क्वांटिटी बढ़ाने के लिए, टेस्ट बढ़ाने के लिए, ताकि लोगों को टेस्टी लगे और ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट वो कंज्यूम करें। टेस्टी लगने के लिए हम दे देते। फॉर एग्जाम्पल आपने वो सुना होगा ना, क्या बोलते हैं यार इंग्लिश में, मुझे भूल गया अभी याद था, वो बुड्ढी के बाल नहीं होते तेलंगाना में अभी आ, हमारे यहाँ पर यही बोलते हैं कैंडी बॉल्स, पता नहीं क्या बोलते हैं, मुझे भूल गया, मुझे एग्जैक्ट वर्ड याद नहीं आ रहा। अभी तेलंगाना में उसको बैन किया गया, तेलंगाना या पता नहीं कौन सी साउदर्न स्टेट है, ये बिल्कुल रिसेंट न्यूज़ है दो तीन महीने की। क्यों बैन किया गया? क्योंकि उसमें एक ऐसा फ्लेवर ऐड किया जा रहा था जिसकी वजह से एक बहुत हार्मफुल डिसीज हो रही थी। ठीक है, तो उसको बैन कर दिया गया वहाँ पर, या बोला गया उस फ्लेवर को चेंज किया जाए। तो मतलब कहने की बात यह है कि वो फ्लेवर फिर ऐड ही क्यों किया जाता है, क्योंकि उससे टेस्ट आ रहा था, उसमें इंग्रेडिएंट्स में मतलब फ्लेवर अच्छा आ रहा था, फ्लेवर के लिए उन चीज़ों के लिए उसको यूज़ किया जा रहा था। तो बेसिकली क्या है, this process known है एडल्टरेशन। ठीक है, दूध में मिलावट की जाती है क्वांटिटी बढ़ाने के लिए, ठीक है, तो दूध में पानी डाला जाता है, कुछ भी ऐसा ऐड किया जाता है, तो ये सारा प्रोसेस एडल्टरेशन में आता है। क्यों होता है, क्यों किया जाता है? प्रॉफिट को अर्न करने के लिए, क्वांटिटी को बढ़ाने के लिए, कलर देने के लिए, अट्रैक्टिव बनाने के लिए, बट इसके हेल्थ कॉन्सिक्वेंसेज बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इसमें एडल्टरेंट क्यों ऐड किया जाता है? फ्रीजिंग के लिए बिल्कुल नहीं, ये तो कोई लॉजिक नहीं है एडल्टरेंट ऐड करने का। क्वालिटी ऑफ फूड, भाई क्वालिटी ऑफ फूड को बढ़ाने के तो फोर्टिफिकेशन हो रहा है, ठीक है, एडल्टरेशन नहीं होता। बोथ एंड भी, ये भी नहीं है। ये option D is the correct answer. To maximise profit को बढ़ाने के लिए, टेस्ट को बढ़ाने के लिए, इंप्रूव करने के लिए एंड अपीयरेंस ऑफ फूड को इंप्रूव। कई बार हम देखते हैं ना कि खाना देखने में अच्छा हो, उसको कलर भी डाल देते हैं, कलर इंग्रेडिएंट्स भी डाल देते हैं, वो भी हार्मफुल होते हैं, ठीक है। I hope this is clear to you, यहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। Moving towards question number nine, which of the following adulterant is present in milk? इनमें से कौन सा एडल्ट्रेंट है जो मिल्क में प्रेजेंट होता है? मिल्क में एडल्ट्रेंट मतलब मिल्क की क्वालिटी को डिग्रेड करता है, क्वांटिटी बढ़ाने के लिए यूज हो सकता है या किसी और पर्पज के लिए। Water, urea, both and B, none of them. देखो यार ये तो आपको पता है, पानी तो डालते ही हैं लोग, ठीक है, दूध की क्वांटिटी को बढ़ाने के लिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाएं, और जिसकी वजह से हमें नुकसान होता है। कुछ लोग यूरिया भी ऐड करते हैं एज एन एडल्ट्रेंट, तो both A and B are the correct answer. Jammu में एक शॉप है ना, वो फेमस है ये वाटर के लिए, नाम नहीं लूँगा, ठीक है, बट है। और क्या एडल्ट्रेंट होंगे ये तो मैंने सिंपल बता दिया। वो आते हैं ना वो ये शहद बेचने वाले, ठीक है, हनी बोलते हैं बिल्कुल प्योर शहद, प्योर शहद, प्योर शहद, वो प्योर होता नहीं है, ठीक है। उसमें क्या क्या ऐड कर देते हैं, शुगर ऐड कर देते हैं, आपको बहुत मीठा लगता है। मैंने मतलब मैंने प्योर हनी कंज्यूम करा हुआ, अखनूर से मेरा एक दोस्त है, वो हमें हनी वगैरह प्रोवाइड करता है, वो प्योरली उसके फादर जाके लाते थे, तो मतलब मैंने हनी प्योर भी कंज्यूम करा हुआ और जो आता है ना मार्केट में वो भी कंज्यूम करा हुआ है। जो मार्केट में आता है उसमें शुगर बहुत ज़्यादा होता है, बट प्योर हनी में शुगर नहीं होता, तो बेसिकली इतना शुगर नहीं होता, तो हनी में शुगर ऐड किया जाता है, कॉर्न सिरप ऐड किया जाता है, मोलासिस ऐड किया जाता है। ये सारे क्या हैं, ये बेसिकली एडल्टरेंट हैं, जिसकी वजह से हनी आपको मीठा लगे, आप लगे कि क्वालिटी बहुत हाई है, बट उसमें कोई क्वालिटी वाला नहीं होता है, ठीक है। तो बेसिकली हनी में भी हम एडल्ट्रेंट यूज़ कर देते हैं लोग प्रॉफिट अर्निंग के लिए, जैसे शुगर कॉर्न सिरप डाल दिया, मोलासिस डाल दी, ये चीज़ें आपने याद रखनी है, ठीक है। उसकी उसी तरह कुछ मैं बता देता हूँ, जैसे चिली पाउडर होता है, चिली पाउडर होता है ना जो, उसमें ब्रिक पाउडर ऐड किया जाता है, ब्रिक पाउडर ऐड किया जाता है एज एडल्ट्रेंट, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। मिल्क, दूध और कर्ड में, ये तो आपको पता ही है, मिल्क और कर्ड में पानी ऐड कर देते हैं, ठीक है, पानी ऐड कर देते हैं, स्टार्च पाउडर ऐड कर देते हैं एज एडल्ट्रेंट, ठीक है, स्टार्च पाउडर, जिससे हमें हेल्थ इश्यूज भी होते हैं। इवन लोग ना मिल्क में यार डिटर्जेंट भी ऐड करते हैं, ये भी केसेस देखेंगे एडल्ट्रेंट का, डिटर्जेंट ऐड किया मिल्क में, बट इसको आप पता कर सकते हो। फॉर एग्जांपल अगर सपोज करो आप उसको रोटेट वगैरह करते हो तो उसमें झाग काइंड ऑफ दिखती है, तो उसमें आपको पता चल जाएगा डिटर्जेंट पड़ा। बट मिल्क में लोग पानी भी यूज़ करते हैं, यूरिया भी, डिटर्जेंट भी as adulterant just for profit, और उस प्रॉफिट से वो अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, फिर वो बच्चे कैसे पढ़ेंगे मुझे समझ नहीं आती, ठीक है। जो लोगों का नुकसान करवा के अपना प्रॉफिट देखे वो ज़्यादा देर तक एक्सेल नहीं कर पाता है। नेक्स्ट अगर देखो टी, जो चाय है ना चाय, इसमें भी आर्टिफिशियल कलर ऐड किए जाते हैं, आर्टिफिशियल कलर ऐड किए जाते हैं ताकि उसमें कलर आए और आपको लगे चाय बहुत अट्रैक्टिव है, बट ऐसा होता नहीं है, ठीक है। तो ये सारे मैंने आपको कुछ केसेस बता दिए, एग्जाम में किसी भी तरह से पूछ सकता है। हजारों और मिलियंस ऑफ एग्जांपल्स हैं अडल्ट्रेशन की, जहां पर की जा रही है अडल्ट्रेशन, तो आपको ये पता होना चाहिए फोर्टिफिकेशन, अडल्ट्रेशन, ये टर्मिनोलॉजीज आपको पता होनी चाहिए कि ये क्या होती हैं, ठीक है। Moving towards next question, what does RDA stands for? तो आरडीए क्या है, फुल फॉर्म जो है ये फूड प्रोसेसिंग रिलेटेड है, फूड साइंस रिलेटेड आरडीए ये पूछी जा सकती है। आरडीए की फुल फॉर्म क्या है, recommended dietary allowance, recommended diet activities, reconstructing dietary allowance या नन ऑफ the above. तो ऐसे क्वेश्चन में गलती होने की प्रोबेबिलिटी हाई होती है जब आपको नहीं आता होता है। तो ये तो ऑप्शन भी बहुत क्लोज है, कई बार ऑप्शन दूर दूर होते हैं तो आप आइडिया लगा देते हो। तो देखो इसमें है आरडीए की full form recommended dietary allowance, मतलब रिकमेंड की जाती है डाइटरी अलाउंस कि कितनी डाइट आपको कंज्यूम करनी है। देखो आरडीए के फुल फॉर्म में इसकी एक्सप्लेनेशन ये है, ये आरडीए ये होता है, कंसेप्ट है, मतलब एक स्पेसिफिक तरह की गाइडेंस है जो एक ग्रुप को दी जाती है कि कितनी एवरेज, कितनी एवरेज आपने डेली जो है इनटेक रखनी है, डेली डाइटरी इनटेक रखनी है, कितनी आपने एवरेज डेली डाइटरी इनटेक रखनी है, वो आपका लेवल कितना होना चाहिए ताकि आपकी वो न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट को सफिशिएंटली मीट कर सके for all the healthy individual, ठीक है। अब अब कहने का मतलब है रिकमेंडेड, या इस नाम से पता चल रहा है एक रिकमेंडेशन है, मतलब एक स्पेसिफिक गाइडेंस है कि कितनी आपकी एवरेज डाइट जो है होनी चाहिए, डाइट इंटेक आपका एवरेज होना चाहिए ताकि आपका जो है sufficient level of nutrient requirement जो है वो मेंटेन रहे। तो ये आरडीए की फुल फॉर्म होती है, ठीक है। Moving towards question number 11, ये इंपॉर्टेंट एक्ट है। विच एक्ट डील्स विद, कौन सा एक्ट है जो डील करता है प्रोटेक्टिंग द कंज्यूमर, कंज्यूमर को प्रोटेक्ट करना एक्सप्लॉइटेशन से, and save them from adulterated, adulterated का स्पेलिंग देख लेना, अडल्टर्ड आर ई डी, ठीक है, adulterated A D U L T E R E D, and sub standard goods, ठीक है, सब स्टैंडर्ड गुड्स के लिए। देखो ये क्या है, ये एक ऐसा एक्ट है जो प्रोटेक्ट करता है कंज्यूमर को एक्सप्लॉइटेशन, लूट ना ले कोई, एक्सप्लॉइट करना, ठीक है, एक्सप्लॉइट करना, and save them from adulterated, जो खाने में मिलावट है उससे बचाने के लिए, और सब स्टैंडर्ड गुड्स, एक स्टैंडर्ड क्वालिटी से कम वाले गुड्स अगर लोगों को प्रोवाइड किए जाए उनसे बचाने के लिए कौन सा एक्ट है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट। आप सबको पता है, बट आपको ईयर बताना है कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट का ईयर क्या है, ठीक है, कौन से साल में आया था ये। तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1996, 86, 1980 या 1940, तो कौन सा है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1986, ठीक है, 1986 में आया था। कब फोर्स में आया था बता देता हूँ, 15 अप्रैल, अप्रैल का महीना ही चल रहा है, 1986 में। कब फोर्स में आया था, 15 अप्रैल 1986 में। अब इसके अंदर जो है ना ये कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट जो है, ध्यान से सुनो, 1986, इसके अंदर एक स्टैट्यूटरी कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल है। क्या है, statutory consumer protection council, consumer protection council मतलब एक काउंसिल है तो इसमें बंदे होंगे, इनका क्या काम होगा, प्रोटेक्शन काउंसिल, इनका काम होगा, ये मैं आपको बताता हूँ ये किसके अंडर, आपको पूछे अगर कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल किसके अंडर बनी है तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 में, ठीक है, तो एक स्टैट्यूटरी बॉडी हुई। अब देखो ये कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट जो काउंसिल है, ये पहली बात है इसको कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आता है ये पूछ सकता है, तो मिनिस्ट्री है इसकी कंज्यूमर अफेयर्स, एक मिनिस्ट्री है ना आपका, ministry of consumer affairs Food and public distribution, food and public distribution, ministry of consumer and food and public distribution, FPS भी इसके अंदर आता है। तो ये जो है बेसिकली इसके अंदर है स्टैट्यूटरी एक बॉडी है जिसका नाम है कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल। कौन से एक्ट के थ्रू बनी? कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986। अब इसका काम क्या है? इसका मेन एम है जो कंज्यूमर की ग्रीवांसेज हैं, चाहे कोई गुड उसने परचेज किया उसकी क्वालिटी सब स्टैंडर्ड थी या कुछ और चीज़ें हैं, इन सब के रिलेटेड जो है केसेस को ये डील करता है। ये काउंसिल उसको जो है रिड्रेस करने की कोशिश करती है। तो आपने याद रखना है बेसिकली कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट कब आया? 1986 में। ये एक्ट किससे डील करता है? कंज्यूमर को प्रोटेक्ट करना, कोई भी किसी भी काइंड ऑफ एक्सप्लॉयटेशन से या एडल्टर्ड जो खाना या सब स्टैंडर्ड गुड्स उसको दिए जा रहे हैं उससे प्रोटेक्ट करने के लिए। 15 अप्रैल 1986 में ये फोर्स में आया। इसके अंदर एक स्टैट्यूटरी कमीशन है, स्टैट्यूटरी कमीशन है क्या? कंज्यूमर प्रोटेक्शन कमीशन, ठीक है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन कमीशन। ये सारा किसके अंडर आता है? Ministry of consumer affairs food and public distribution. और इसका काम क्या है मैंने आपको बता दिया, ग्रीवांसेस को रिड्रेस करना, ठीक है। Moving towards question number 12, H A double C P, H A double C P इसकी फुल फॉर्म क्या है? H A double C P इसी के रिलेटेड है तो इसकी फुल फॉर्म आपको बतानी है। Hazard analysis and critical control point, hazard analysis and computed point, hazardous analytical control point. इसका option A is the correct answer, hazard analysis and critical control point. अब सर ये क्या चीज़ है जो आप ले गए हो? देखो इसका काम है hazard analysis and critical control point. इसमें क्या होता है कि बेसिकली पैथोजन जो होता है ना, पैथोजन जो फूड को डिस्ट्रॉय कर सकता है, फूड चेन में आ सकता है, पैथोजन की एंट्री को रोकना किसी फूड चेन में, ताकि फूड जो जो सेफ्टी प्रॉब्लम है उसको अवॉइड किया जा सके। तो बेसिकली ये इसका काम है। ये एक इंटरनेशनल रिकॉग्नाइज सिस्टम है ताकि फूड सेफ्टी जो प्रोटेक्शन है उसके रिलेटेड एश्योरेंस प्रोवाइड की सके। मतलब कहने का मतलब है hazard analysis and critical control point में क्या होता है, इसका मेन एम यही है कि जो हमारा फूड चेन है खाने, उसमें पैथोजन की एंट्री ना हो, ताकि फूड सिक्योरिटी में पैथोजन आएगा तो वो डिसीजेज कॉज करेगा, फूड चेन फूड को डिस्ट्रॉय करेगा। तो बेसिकली सेफ्टी प्रोवाइड, ये एक इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज सिस्टम है जो एश्योर करता है कि फूड सेफ्टी जो प्रोटेक्शन है उसको किस तरह से मेंटेन किया जाए, ठीक है। I hope this is clear to you. इसकी फुल फॉर्म याद रख लेना, वैसे प्रोबेबिलिटी कम है कि आपके एग्जाम में पूछा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। Which of the following is not the key feature of preservation of food adulteration act. पहले तो एक 1954 में एक एक्ट आया जिसका आपने नाम याद रखना है, preservation of food adulteration act, मतलब फूड एडल्टरेशन से प्रिजर्व करना। तो ये एक एक्ट है 1954 का, डेट याद रखना 1954 का। चलो इसकी एक थोड़ी ना बैकग्राउंड बता देता हूँ, मैं भी एग्जाम में। अब अगर देखो, अब इंडिया में क्या था पहले, डिफरेंट जगह पे फूड एडल्टरेशन एक्ट अलग अलग थे डिफरेंट स्टेट के। फॉर एग्जांपल आपको बता देता हूँ, एक कलकत्ता का था, कोलकाता में था Calcutta municipal act, Calcutta municipal act, ठीक है। ये बेसिकली डील करता था, ये 1950 में आया था, 1923 में आया था सॉरी। ये डील करता था किसके साथ? ये डील करता था एडल्टरेशन के साथ। इसी तरह यूपी का अपना था, यूपी का था UP pure food act, UP pure food act, UP का एक अपना एक्ट था। ये कब आया था? यूपी प्योर फूड एक्ट ये 1950s का था, ये देख लेना डेट Not very important, कोई नहीं पूछा। यूपी प्योर फूड एक्ट आया, उसके बाद इसी तरह पंजाब प्योर फूड एक्ट था। तो बेसिकली अलग अलग स्टेट्स का अब कहने की चीज़ है कि अलग अलग एक्ट चल रहे थे फूड एडल्टरेशन के रिलेटेड, इसीलिए एक यूनिफॉर्मिटी लाने के लिए एक एक्ट लाया गया। इसकी मैं आपको बैकग्राउंड बता रहा हूँ। वो एक्ट था preservation of food adulteration act, कब आया? 1954 में। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से कौन सा की फीचर नहीं है, कौन सा की फीचर नहीं है, मतलब बाकी की फीचर है, एक नहीं है। देखो, the product contains any substance that reduces quality, तो एडल्ट्रेशन में वो सारी चीजें आती हैं जो क्वालिटी रिड्यूस करेंगे, ये तो करेक्ट है, ठीक है, ये है। The product contains any toxic और एनी हार्मफुल सबस्टांस, ये भी एडल्ट्रेशन में इंक्लूड होंगे, टॉक्सिक और हार्मफुल सबस्टांस, तो ये दोनों तो हैं की फीचर में, कौन सा नहीं है बताना, बोथ एंड भी, ये तो नहीं हो सकता, ये भी है। The product that has been manufactured and stored under sanitary condition, भाई जो प्रोडक्ट जो है जो बनाया गया और सैनिटरी कंडीशन, सैनिटरी मतलब साफ सुथरी कंडीशन में रखा गया, तो भाई वो कैसे आ गया एडल्ट्रेशन में, उसकी वजह से तो कोई एडल्ट्रेशन नहीं होगी, तो ये कोई की फीचर नहीं है। Basically key feature preservation of food adulteration act में ये चीज़ें बताई गई कौन कौन सी चीज़ों की वजह से एडल्ट्रेशन की जा रही है, उनको हमें प्रिवेंट करना है, प्रिवेंट करना है ना, उसको रोकना है। तो बेसिकली ये जैसे कोई भी सबस्टांस, हम ऐसा सबस्टांस है जो क्वालिटी को कम कर रहा है तो ये आएगा फीचर में। उसके बाद कोई ऐसा प्रोडक्ट है जिसमें कोई भी टॉक्सिक या हार्मफुल सबस्टांसेस हैं, ये भी आएगा। उसी तरह फॉर एग्जाम्पल कुछ कलरिंग एजेंट हैं, कलर देने के लिए यूज़ किए जाते हैं, कलरिंग एजेंट जो है प्रिस्क्राइब किए बिना, कुछ तो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं, आप कलर के लिए यूज़ कर सकते हो, उतना करोगे तो चलेगा, बट अगर कलरिंग एजेंट आप यूज़ कर रहे हो प्रिस्क्राइब्ड वन को छोड़ के, तो मतलब ये भी इसमें कवर होंगे। नेक्स्ट सब स्टैंडर्ड अगर क्वालिटी अगर आप यूज़ कर रहे हो तो वो भी इसमें कवर होंगे। तो जो भी चीज़ें मतलब आप समझो फूड की क्वालिटी को डिस्क्राइब डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करें, वो सारे preservation of food adulteration act में आएंगे। 1954 का एक्ट है, ये चीज़ भी आपने याद रखनी है, ठीक है। I hope this is clear to you. यहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और बेसिकली ये जो एक्ट है ना, अगर सपोज करो इस एक्ट के अकॉर्डिंग चीज़ें नहीं होती हैं, इस एक्ट के अकॉर्डिंग चीज़ें नहीं होती हैं, तो यहाँ पर पेनल्टीज भी दी गई हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर पहली बार फूड एडल्ट्रेशन एक्ट के अकॉर्डिंग अगर आप काम नहीं कर रहे हो, पहली बार पहली बार ऑफेंस करते हो, आपको छः महीने से लेकर कोई कर रहा है तो छः महीने से एक साल तक की सज़ा मिल सकती है, ठीक है, डिपेंडिंग अपॉन सर्कमस्टांस कितना बड़ा क्राइम है, तो छः महीने से एक साल। अगर आप सेकंड टाइम वापस पाए जाते हो इस चीज़ में तो आपको एक साल से छः साल तक की सज़ा मिल सकती है, आपका लाइसेंस कैंसिल किया जा सकता है। अगर सपोज करो आपके उस प्रॉब्लम की वजह से किसी की हेल्थ कंप्रोमाइज हो रही है तो आपको सेक्शन 320 के इम्पोज हो जाएगी, आपको उसके तहत आपको जो है वो भी जो है सज़ा मिल सकती है। तो बेसिकली कुछ इतना एग्जैक्टली नहीं पूछेगा, बट फिर भी आपको याद रखना कि इसमें पेनल्टीज भी हैं, इसमें सज़ा है पहली बार में छः महीने से एक साल, second time if you are committing the same crime तो आपको एक साल से छः साल की सज़ा होगी, प्लस आपका लाइसेंस कैंसिल किया जाएगा, और अगर इससे किसी की हेल्थ कंप्रोमाइज होती है तो सेक्शन 320 भी आप पे इम्पोज हो जाएगा, ठीक है। तो एडल्ट्रेशन करना बंद कर दो और जो भी लोकेलिटी में कर रहे हैं उनको जाके ये थोड़ी वीडियो लास्ट में सुना देना, ठीक है, तो उनको पता चल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Which of the following is the main aim of PM Kisan Sampada. ये संपदा है, संपदा योजना, एक पीएम किसान प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना है।
हमें बताना है इसका मेन एम क्या है पीएम किसान संपदा योजना। प्रमोटिंग एंटरप्रेन्योर्स, एंटरप्रेन्योर बनाना in setting up food processing, ताकि फूड प्रोसेसिंग सेटअप हो units closer to agriculture area. Agriculture area के पास जो है हमारे पास फूड प्रोसेसिंग सेंटर सेटअप हो, उसके लिए एंटरप्रेन्योर मतलब लोग अपना नया नया काम खोलें, उनको हेल्प करना। टू प्रिवेंट फूड एडल्टरेशन को रोकना, to provide loan up to ten lakh to farmers, farmers को दस लाख का लोन प्रोवाइड करना, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर जो पीएम किसान संपदा योजना है इसका जो एम है, मेन एम है, वो एंटरप्रेन्योर डेवलप करना है ताकि फूड प्रोसेसिंग यूनिट लग सके एग्रीकल्चर एरिया। तो जहां पर भी एग्रीकल्चर एरियाज हैं, फॉर एग्जांपल कहीं पर कोई चीज़ बन रही है उसके साथ ही फूड प्रोसेसिंग होगा, उसकी क्वालिटी बढ़ाकर उस मतलब उसमें एडिशन करके उसकी लाइफ प्रिजर्व करके हम उसको यूज़ कर सकते हैं। ये बेसिकली पीएम किसान संपदा योजना इसके लिए एंटरप्रेन्योर बनाने के लिए, ठीक है। बेसिकली संपदा की फुल फॉर्म भी याद कर लो, एग्जाम में कई बार पूछी जाती है। संपदा की फुल फॉर्म है स्कीम फॉर, लिख लो यार बैठ के, scheme for agro marine processing. Agriculture marine दोनों की प्रोसेसिंग हो सकती है यहाँ पर, agro marine processing and development of and development of agro processing cluster. तो ये आ गया ना प्रोसेसिंग, एग्रो प्रोसेसिंग क्लस्टर्स। तो याद रखो ये दोनों के लिए, एग्रीकल्चर मैरीन दोनों के लिए। तो स्कीम है एग्रो मैरीन प्रोसेसिंग के लिए बेसिकली, और एग्रो प्रोसेसिंग क्लस्टर बनाने को, साथ ही एग्रो प्रोसेसिंग मतलब food processing agriculture related processing जो सेंटर हमें बताना है, ठीक है। तो एग्रीकल्चर एरिया के आसपास जो है हमें ये बनाना है, इसकी वजह से फूड वेस्टेज कम होगी। एग्रीकल्चर एरिया के साथ में प्रोसेसिंग सेंटर दूर होगा तो यार खाना खराब हो जाएगा प्रोसेसिंग पहुंचते पहुंचते, तो ये इंपॉर्टेंट है। इससे फार्मर्स रेवेन्यू भी जनरेट करेंगे, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। अब एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ये कौन सी स्कीम है, सेंट्रल सेक्टर है सेंट्रल स्पॉन्सर, पढ़ाया हुआ है आपको दोनों में डिफरेंट। ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, कौन सी है, सेंट्रल सेक्टर स्कीम। कौन सी है, सेंट्रल सेक्टर स्कीम। मतलब सेंट्रल सेक्टर स्कीम कहने का मतलब है कि इसमें सारा पैसा जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट देती है। आप मुझे बताओगे ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आती है, ये क्वेश्चन आप भी किया करो ना, कुछ तो आप करोगे, अदरवाइज खाली मैं थोड़ी करूंगा। तो कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आती है ये जो योजना है, ये कौन सी मिनिस्ट्री इसको इंप्लीमेंट कर रही है, कौन ऑपरेट कर रहा है, तो वो आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। I hope this is clear to you. Food processing के रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें मैंने आपको बता दी, ये आपके आंसर्स हैं और ये आपका यूनिट टेस्ट का शेड्यूल है supervisor specialization पोर्शन का। यूनिट फर्स्ट का टेस्ट सेवनटीन अप्रैल को हो चुका है। अगर आप अभी भी एनरोल करते हो तो भी आप टेस्ट दे सकते हो। देखो यार बिल्कुल भी मतलब मिनिमम चार्जेस पे है, कुछ ऐसा नहीं है आपको। ट्वेंटी फर्स्ट को सेकंड यूनिट का टेस्ट हुआ था, अब आज अपलोड हो चुका है, लाइव हो चुका है टेस्ट। ट्वेंटी फाइव अप्रैल को यूनिट थर्ड का टेस्ट हो, आप अभी भी जाके टेस्ट को दे सकते हो। टेस्ट कभी भी आप दे सकते हो, एग्जाम तक ये टेस्ट वहीं पर पड़े हुए हैं, आप जितनी मर्जी बार चाहो दे सकते हो। और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो यहाँ पर एमसीक्यूज लगा रहा हूँ उससे डिफरेंट क्वेश्चंस आपके लिए सेट किए हैं ताकि आप बच्चे अच्छे से मतलब प्रिपेयर कर सके। और मैं चाहता हूँ सेवनटीन मई तक आपका ये जो सारा स्पेशलाइजेशन है ये कवर हो जाए प्रिपेयर टेस्ट देके, उसके बाद हम बाकी पोर्शन पे स्विच करेंगे। किस तरह से इनरोल करना है एक स्मॉल सी वीडियो कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। वीडियो में जाके ना यूट्यूब में ही देख लेना, पाँच छः दिन पहले वीडियो डालते MOCK TEST ENROLL कैसे करें, छः सात मिनट की वीडियो है वो देख लेना, बहुत अफोर्डेबल प्राइस है, आपको देख के ही समझ आ जाएगा, ठीक है। This is it for today. I hope ये आपको लेक्चर समझ आया। और अगर आपके कोई भी व्यूज़ होते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, अगर आपको कोई भी डाउट वगैरह होता है तो आप लिख सकते हैं, ठीक है। We will address it out. Thank you so much for watching.